कभी ये जो बेलपत्र होती है ना आप लोग समझे ना बैयो जितने लोग दिल से कथा सुनने आयो वो दिल से सुनियेगा समझियेगा कभी खरदाई चित्त में अगर आजा चंदन हाथ में लेकर केवल इस भात को पकड़ कर भी अगर आप देवदिदे महादेव को बेलपत् कर देन तीन तित्यों का इसमर्ण कर ये जरा ठीक है पहला सिभरात्री हर महीने आती प्रतिक महीने शिवरात्री आती दूसरा सोंमार की अश्टमी हर महीने नहीं आती साल में तीन या चार आती और तीसरा प्रदोश्क है योःत्त Kr Melchis有一e हर महीने आता जब आपके हिर्दय में कभी कोई बात आ जाए कि बाबा आज मेरा मन ये कह रहा है और आपको सुनना है बाबा आपको सिकारना है बाबा आपको मेरे मन की बात जानना है बाबा बस हाथ में चंदन लगाया बेल पत्री का भाग इस तरह से पकड़कर शिवजी से अपने हिर्दय की बात कहकर मेरे देवदी देव महादेव से दिल से कहकर अशुक सुन्दरी वाली जो जगा होती है आपको बताया है अशुक सुन्दरी का जो स्थान होता है ये शिवलिंग यहां अशुक सुन्दरी की जगा इस बेल पत्र को अशुक सुन्दरी वाली महादेव को दिल से कहकर आ जाईए अगली सुंबर की इस्तमी या अगला प्रदोश या अगली शिवरात्री जवाती है मेरा महादेव आपकी मनो कामना का भाव पून करता है ये शिवतत्व है इसको ओघडी कहते हैं ओघडी